नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में। मैं पूनम आपके साथ। पंजाब की सभी तेरह सीटों पर आम आदमी पार्टी अकेले लोकसभा चुनाव लड़ेगी। इसके लिए अंदरूनी तौर पर AAP ने पूरी तैयारी कर ली है। तेरह लोकसभा सीटों पर 40 नामों की लिस्ट भी तैयार कर ली गई है। किसी सीट पर दो तो किसी पर चार विकल्प भी रखे गए हैं। AAP से जुड़े सूत्रों के मुताबिक कुछ दिन पहले दिल्ली में हुई मीटिंग में AAP संयोजक अरविंद केजरीवाल ने इस फैसले को हरी झंडी दी थी। इस मीटिंग में AAP के राज्यसभा सांसद संदीप पाठक के साथ पंजाब के सीएम भगवंत मान और कई सीनियर नेता मौजूद थे। AAP इस फैसले को विपक्षी दलों के गठबंधन इंडिया की मीटिंग में भी रखेगी। पंजाब सीएम भगवंत मान पहले ही तेरह शून्य से जीतने की बात कह चुके हैं। वह लगातार अलग चुनाव लड़ने की पैरवी कर रहे हैं। उधर बुधवार को पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान ने कहा, पूरे देश में पंजाब बनेगा हीरो। लोकसभा चुनाव में पंजाब में आम आदमी पार्टी तेरह की तेरह सीटें जीतेगी। सूत्रों के मुताबिक आम आदमी पार्टी ने प्रत्येक सीट से कैंडिडेट के तीन विकल्प चुने हैं। अब इन उम्मीदवारों को लेकर पार्टी अपना सर्वे करवाएगी। साथ ही जो उम्मीदवार लोगों की पसंद है उन्हें टिकट दी जाएगी। सूत्रों से पता चला कि राज्य सरकार कुछ मंत्रियों सहित पार्टी के वरिष्ठ नेताओं को संसदीय चुनाव लड़ने के लिए कह सकती है। साथ ही युवाओं और महिलाओं को चुनाव में महत्व दिया जाएगा। हालांकि जालंधर से कांग्रेस छोड़ AAP के लोकसभा सांसद बने सुशील रिंकू की टिकट पक्की मानी जा रही है। लोकसभा चुनाव में एक साथ न उतरने के पीछे कई वजह है, क्योंकि लोकसभा चुनाव के बाद पंजाब में निकाय और पंचायत चुनाव भी होने तय हैं। अगर ये दोनों दल इकट्ठे चुनावी मैदान में जाते हैं तो उसका असर उन पर पड़ सकता है। AAP जहां पंजाब में सत्ता है में है तो कांग्रेस विपक्षी दल है। अगर ये दोनों इकट्ठे हो जाते हैं तो विपक्षी दल इस मुद्दे को गंभीरता से उठाएगा। ऐसे में दोनों दल किसी भी तरह की चूक नहीं करना चाहते हैं। इसी के साथ बने रहें Asia News India के साथ। धन्यवाद।